मुर्तजा अली खान साहब, ये कितना कितना इजी होता है या ये कैसे ट्रैप करना एक ऐसे सुपरस्टार को जिसका बॉलीवुड पर सिक्का चलता है, एक बेटे को माध्यम बनाकर इतना मजबूर कर देना कि वो गिड़गिड़ा रहा है, वो भीख मांग रहा है कि उसके बेटे को बस कैसे भी करके घर भेज दीजिए।
देखिए, भले ही वो सुपरस्टार होंगे, भले ही वो एक किंग खान के नाम से जाने जाते हैं, भले ही वो बड़े-बड़े कैरेक्टर्स प्ले करते हैं फिल्म्स में, पर हमने उनकी बेबसी देखी।
हम्म।
कोई भी बेबस बाप इस सिचुएशन में यही करता जो उन्होंने किया, गिड़गिड़ा रहे हैं, हाथ जोड़ रहे हैं, कह रहे हैं कि जो भी हो सके करो। इससे पता चलता है कि किस तरह से ब्लैकमेलिंग की है इस sameer wankhede नाम के शख्स ने। और मुझे हैरानी इस बात की हो रही है कि अपने लेवल पे डील करे जा रहे हैं। ये चैट्स उन्होंने अपने सुपीरियर्स को क्यों नहीं दिखाए, ये मीडिया तक क्यों नहीं पहुंचाए, इतने टाइम तक क्या खिचड़ी पका रहे थे ये? ये 25 करोड़ या जितना भी ये करना चाह रहे थे, ये क्लियर केस ऑफ ब्लैकमेल है। और आई थिंक इससे ज्यादा खतरनाक कुछ नहीं हो सकता। आज हमें देखने को मिला है कि किस तरह से वो इतने बड़े सुपरस्टार को लिटरली उनके बेटे के नाम पे लगातार हैरेस करे जा रहे हैं, अपने लेवल पे बातचीत चल रही है। इसकी तो एक बहुत बड़ी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। मुझे पता है इन्वेस्टिगेशन हो रही है, लेकिन एक जांच एजेंसी बैठनी चाहिए कि अपने लेवल पे इतनी जिम्मेदारी की पोस्ट पे बैठे हुए कि कैसे इस लेवल की नेगोशिएशंस इतने बड़े सुपरस्टार से करे जा रहे हैं। और अगर कुछ भी गलत है, आर्यन खान ने कुछ भी गलत किया था, तो ये चीज मीडिया में पहले क्यों नहीं आई? अभी तक ये चैट से अपने पास रख के क्यों बैठे थे? क्या साबित करना चाह रहे हैं आज ये चैट्स बाहर लाके? अब ये फंस गए हैं, इनको कोई रास्ता नहीं दिख रहा है, तो ये चैट्स लीक कर रहे हैं। मैं कह रहा हूं इतने टाइम से क्या कर रहे थे इन चैट्स के साथ? अपने सुपीरियर्स को इन्होंने क्यों नहीं रिपोर्ट किया इन चैट्स के बारे में? मीडिया तक ये चैट्स पहले क्यों नहीं आई? इससे पता चल रहा है कि एक बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी का शिकार हो गए थे Shahrukh Khan और आर्यन खान।
बिल्कुल, ये बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी था क्योंकि Shahrukh Khan बार बार ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं, बार बार ये कह रहे हैं कि जैसा कि आपने कहा मैं वैसा कर रहा हूं। अब है अगर हम इस चैट को देखेंगे तो Shahrukh Khan की ना सिर्फ बेबसी नजर आ रही है, बल्कि Shahrukh Khan हर तमाम चीजों को करने के लिए तैयार हैं जो sameer wankhede उनसे कह सकते हैं। वो बार बार कह रहे हैं कि आपने जैसा कहा मैं वैसा कर रहा हूं, मैं किसी से बात नहीं कर रहा हूं, मैं उन लोगों को भी बोलूंगा जो लोग आर्यन खान को लेकर पॉलिटिक्स कर रहे हैं या फिर जो आपके बारे में यानी sameer wankhede के बारे में बयान दे रहे हैं। इससे अंदाजा लगा सकता है कि कितना मजबूर किया गया Shahrukh Khan को भावनात्मक रूप से।
देखिए बिल्कुल, और तीन तारीख से जब से हम इस चैट की हम बात करें, इसमें साफ तौर पे Shahrukh Khan शुरुआत से ही sameer wankhede से मिलना चाह रहे हैं। वो लगातार ये कह रहे हैं कि जो भी आपने कहा मैंने वो सब कुछ करा, आपको अगर कोई पॉलिटिक्स का शिकार बना रहा है मैं उनसे भी बात करने को तैयार हूं, और आप भी एक बच्चे के पिता हैं और आप समझ सकते हैं मैं किस हालात में हूं। Shahrukh Khan इतने मजबूर हैं, इतने बेबस हैं कि वो ये भी कह रहे हैं कि मैं समझता हूं कि ये बात करने का सही तरीका नहीं है, ऑफिशियल तरीका नहीं है, लेकिन मैं एक पिता की हैसियत से आपसे लगातार गुजारिश कर रहा हूं। बार-बार sameer wankhede से वो गुजारिश कर रहे हैं कि मेरे बेटे को परेशान ना किया जाए। लेकिन अगर हम एंड की चैट्स की बात करें प्राची, तो उसमें यह भी कहा जा रहा है, sameer wankhede से Shahrukh Khan ये भी कह रहे हैं कि आपको ये बात पता है कि आर्यन खान जो है उसे किस तरीके से फंसाया गया है और कैसे वो इस पूरी की पूरी साजिश का शिकार हुआ है और मैं सब कुछ करने को तैयार हूं जो आप चाहते हो। और यह भी उसके अंदर कहीं ना कहीं Shahrukh Khan लगातार ये बात करने की कोशिश कर रहे हैं कि जब भी आपको मौका मिलेगा मैं खुद पर्सनली आपसे मिलने को तैयार हूं, लेकिन मेरे बेटे को जेल में मत भेजो, वो टूट जाएगा, वो परेशान हो जाएगा। और किस तरीके से कौन-कौन लोग इसके अंदर शामिल हैं उसमें जो भी कानूनी तरीके से मैं आपकी मदद कर सकता हूं, मैं मदद करने को भी तैयार हूं। तो पूरी तरीके से Shahrukh Khan इसमें बेबस नजर आ रहे हैं और sameer wankhede लगातार इस चैट के जवाब में यह कह रहे हैं कि मैं एक पिता के दर्द को समझता हूं, मैं भी बात करना चाहता हूं, लेकिन जब उचित समय आएगा तब हम बात करेंगे। और बड़ी बात प्राची इसके अंदर यह बात निकलकर सामने आई कि ncb ने जब aryan khan को गिरफ्तार किया था, ncb के सीनियर अधिकारी से जब sameer wankhede एक एक अपडेट शेयर कर रहे थे कि कैसे आर्यन को गिरफ्तार किया गया, कैसे क्रूज पे कौन-कौन लोग शामिल थे, लेकिन क्या Shahrukh Khan से बात कर रहे थे sameer wankhede, इस बारे में कोई जानकारी sameer wankhede ने अपने सीनियर ऑफिसर्स को नहीं दी। ऐसा जो ncb के सीनियर ऑफिसर्स हैं वो इस बात की जानकारी दे रहे हैं कि एक आरोपी यानी कि aryan khan जिस तरीके से उस केस के अंदर आरोपी था, उसकी अरेस्टिंग हुई, लेकिन उसके पिता से बातचीत लगातार चल रही है।
जी।
Shahrukh Khan कह रहे हैं मैं सब कुछ करने को तैयार हूं, मैंने वैसा किया जैसा कि आपने मुझे बताया।
बिल्कुल, इस चैट को छिपाने की कोशिश sameer wankhede की तरफ से क्यों की गई, ये भी बड़ा सवाल है। और sameer wankhede कैसे चालाकी के साथ जवाब दे रहे हैं और हर एक जवाब में लॉ का हवाला दे रहे हैं, कानून का हवाला दे रहे हैं, ये भी बता रहा है कि sameer wankhede ये समझ रहे थे कि एक ट्रैप है Shahrukh Khan के लिए जिसमें Shahrukh Khan को इजिली फंसाया जा सकता है। राजेश, अगर हम इस चैट को देखेंगे तो इस चैट में एक और हिस्सा है जिसमें sameer wankhede ने जिक्र किया है कि मैं तो चाहता हूं कि आपके बच्चे की बेहतरी हो जाए और मैंने इसकी काउंसिल करने की भी कोशिश की है, लेकिन कुछ लोग हैं जो मेरे इस एफर्ट को गंदा कर रहे हैं, जो मेरी बदनामी कर रहे हैं। इस बात का जिक्र करते हुए sameer wankhede नजर आ रहे हैं, जिसमें Shahrukh Khan कह रहे हैं कि मैं उन लोगों से पर्सनली बात करूंगा। तो ये किसका जिक्र हो रहा है इस चैट में?
देखिए, और वो जो चैट्स है उसमें Shahrukh Khan ने बताया है कि उन लोगों से पर्सनली उसने उन्होंने बात भी की है। एक शख्स जो इस शहर में है वो इस चैट में लिखा गया है, जिसका जो नवाब मलिक की तरफ इशारा है, और एक जो नॉर्थ नॉर्थ यानी कि नॉर्थ इंडिया का जिक्र है कि वहां से भी एक शख्स जो है लगातार इस बारे में बात कर रहा है। तो दोनों से उन्होंने बात की है, उन्होंने डांट भी लगाई है उन्हें। ये Shahrukh Khan ने अपने चैट्स में लिखा है और कहा है कि मैं किसी तरीके से उन लोगों के साथ इन्वॉल्व नहीं हूं, उनका वेस्टेड इंटरेस्ट है, वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं, मेरे बच्चे को पॉलिटिक्स में फंसा रहे हैं।
हम्म।
ये भी उन्होंने उन दोनों लोगों से बात की है। ये बार-बार Shahrukh Khan अपने चैट्स में कह रहे हैं। और लंबा चैट है, लंबी बातचीत है Shahrukh Khan जो कह रहे हैं, उसमें उन्होंने यहां तक कहा है कि मैं बतौर एक पिता आपसे बात कर रहा हूं समीर, आप भी एक पिता हैं, आप एक जेंटलमैन हैं, मैं भी एक जेंटलमैन हूं, हमारा परिवार टूट जाएगा, आप मेरे बच्चे को बाहर आने दीजिए। उन्होंने ये भी कहा कि हाँ, उनका बच्चा रास्ते से जरूर थोड़ा भटका है, लेकिन उसने इतनी बड़ी गलती नहीं की है कि वो उसे एक हार्डेंड क्रिमिनल के जैसे आप उसे जेल में रखे, इतने दिनों तक जेल में रखे। ये बातें Shahrukh Khan ने अपने चैट्स में कही हैं। अगर मैं आपको ठीक-ठीक पढ़ के सुना दूं तो उसमें यह लिखा हुआ है कि आप जानते हैं कि मेरा बेटा बेटा जो है इस पूरे इस ड्रग सिंडिकेट का हिस्सा नहीं है। आप जानते हैं कि उसका रोल बहुत छोटा है, उसको रिफॉर्मेशन की ज़रूरत है और जितनी उसने गलती की है और जितने दिन वो जेल में रहा है और जिस तरीके की बातें तरीके परिवार झेल रहा है, वो अपना कोटा पूरा कर चुका है। ये Shahrukh Khan लिखते हैं, मैं उसे एक बेहतर इंसान बनाने में मदद करूंगा।
जी।
ये सारी बातें लिख रहे हैं और बार बार I beg you, I beg you, मैं आपके सामने हाथ फैलाता हूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं। ये हर एक लाइन के बाद Shahrukh Khan लिखते हुए नजर आ रहे हैं। अभी कोर्ट की प्रोसीडिंग्स खत्म हुई है प्राची, sameer wankhede और उनके वकील बात कर रहे हैं।
पिता की मजबूरी झलक रही है, पिता कितने मजबूर हैं, पिता अपने बेटे के भविष्य को लेकर कितना संजीदा हैं, कितने गंभीर हैं, ये इस चैट की एक एक लाइन बता रही है और बता रही है कि कैसे sameer wankhede को Shahrukh Khan बार बार प्लीज कर रहे हैं, कह रहे हैं कि उनके बेटे को बख्श दिया जाए वरना उनके बेटे का जो फ्यूचर है वो कहीं ना कहीं खराब हो जाएगा। शहजाद खान साहब, बॉलीवुड ऐसे मामलों को कैसे देखता है? क्या आ, टारगेट किया जाता है बॉलीवुड के एक्टर्स को, उनके परिवार को लेकर ब्लैकमेल किया जाता है और ऐसे इजीली ट्रैप किया जा सकता है किसी को भी?
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपके शो पे मुझे बुलाने के लिए। आ, वो कहते ना कि सच परेशान हो सकता है पर पराजित नहीं। मैं इस केस के ऊपर जब से ये केस हुआ है तब से अलग-अलग मुख्तलिफ चैनल्स पे आ, बोलता आ रहा हूँ और मैं तब भी बोल रहा था और मैं अब भी बोल रहा हूँ। आ, आ, लेकिन अब जो है मुझे कुछ इसमें कहानी में कुछ ट्विस्ट नजर आ रही है ये व्हाट्सएप चैट को लेके। एक तो बात ये है कि ये जो केस रीओपन जो हुआ है इसमें कुछ चैट्स ऐसी हैं जो sameer wankhede अपने सीनियर्स से बात कर रहे हैं। मैंने कल ही देखा किसी चैनल पे कि वो कह रहे कि मैं aryan khan को छोड़ दूं या मैं वो सॉरी उनके बे, बेल ncb में एक्सटेंड नहीं, लेकिन उनकी सुपीरियर्स जो है वो उसके ऊपर दबाव डाल रहे हैं। अब वो सब चीजें देखने के बाद, ये सारी चीजें जानने और देखने के बाद अब ये लगता है कि हो सकता है, you know, हो सकता है कि sameer wankhede एक मोहरा हो सिर्फ, जो इतना sameer wankhede के बारे में इतनी बड़ी हवा जो बनाई गई है, हो सकता है वो एक मोहरा हो। उसके पीछे जो दिमाग जो काम कर रहे हैं उन तक पहुंचना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमने कल, जैसे आप हमें चैट्स अभी दिखा रहे हैं स्क्रीन पे, हमने भी कल एक चैनल पे चैट्स देखी कि रिमांड मत लो, तो फिर उन्होंने उनके सीनियर ने शायद उनके लॉयर को या जो ncb के लॉयर है उनको कहा कि नहीं इसकी रिमांड लो, ये है वो है। तो कहीं ना कहीं देखिए इसमें हायर अथॉरिटीज का जब तक इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा तब तक sameer wankhede इतनी बड़ी, इतना बड़ा कदम तो नहीं उठा सकता।
हम्म।
और बॉलीवुड को हमेशा, Bollywood is a very soft target. आप देखिए सुशांत सिंह के टाइम पे उस वक्त भी सब कूद गए, वो ऐसा है, अरे बच्चा बेचारा उस बीमार था, दिमागी तरीके से परेशान था, उसके घर वाले नहीं आए, कोई नहीं आया, किस हालत में वो, और सब कह रहे थे कि भाई उसका मर्डर हुआ है, मर्डर हुआ है। तीन तीन चार चार एजेंसीज, कितने साल हो गए उस बात को, वो एजेंसीज ने अब तक क्यों नहीं बताया कि एक्चुअली बच्चे के साथ हुआ क्या। जब उस बच्चे ने खुदकुशी की, वो जहां भी हो अल्लाह उस बच्चे को अच्छा रखे, खुश रखे। तो ये सब चीजें जो होती है ना बॉलीवुड के, बॉलीवुड इज बहुत ही इजी टारगेट है।
हम्म।
हम सब जो है वी आर सिटिंग डक्स, हमें जब चाहे जैसे चाहे इस्तेमाल करें। जब ये केस शुरू हुआ, मैं सबसे पहला शख्स था बॉलीवुड का जिसने आके Shahrukh Khan के तरफ से बोलना शुरू किया। मेरे दो तीन दिन बाद नवाब मलिक साहब, उन्होंने तो डेली सोप शुरू कर दिया था और वो काफी जो भी वो कर रहे थे, हो सकता है उनके दामाद के साथ कुछ हुआ हो उसको लेके, लेकिन उस वक्त वो केस एक अलग नजरिए से, देखिए हर चीज का वक्त होता है, कुछ चीजें कभी जैसे आप अभी आपके रिपोर्टर साहब बता रहे थे कि चीजें छुपाई गई थी, ये हुई थी वो, तो जब चीजें बाहर आएगी तभी तो हमको पता चलेगा। हमें हम हम हिंदुस्तान की आवाम है, हम अगर फिल्म इंडस्ट्री में तो क्या हुआ, हम हिंदुस्तान की आवाम है ना, हमें सच जानने का हक है।
जी। हम्म।
तो इसीलिए जब चीजें बाहर आती तो अब ऐसा लगने लगा है मुझे खास करके कि sameer wankhede तो मोहरा था, उसको इस्तेमाल किया जा रहा था पैसे निकालने में।
ठीक।
और सब, और ये बात मुझे जो, जो कल जो मैंने चैट्स देखी व्हाट्सएप की, अब देख, देखिए मेन चीज है कोर्ट, कोर्ट को फैसला करना है कि इसमें क्या सच है क्या गलत है।
हम्म। ठीक। लेकिन इन चैट्स को देखकर बड़े-बड़े खुलासे हो रहे हैं और जैसा कि आप कह रहे हैं कि साजिश की जाती है, सॉफ्ट टारगेट भी किया जाता है। नुपुर मेहता एक्ट्रेस के हैं हमारे साथ जुड़ गई हैं, लेकिन उससे पहले मुर्तजा जी, मुर्तजा जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं। सबसे बड़ा सवाल यह है कि वाकई में क्या सॉफ्ट टारगेट है बॉलीवुड और बॉलीवुड के तमाम टॉप एक्टर्स?
जी आ, मैं आपको लेके जाना चाहूंगा उस वक्त में जब ये हुआ था तो जिस तरह से sameer wankhede का नाम आया था, वो एक स्टार नारकोटिक्स ब्यूरो के ऑफिसर बन के सामने आए थे, जिनसे सब लोग कांपते हैं और जो बड़े-बड़े लोगों को एकदम अंदर डाल देते हैं। तो ये हा, हाल में अब हमें जिस तरह के नए-नए खुलासे हो रहे हैं, हमें क्लियरली पता चल रहा है वो एक ऐसे ऑफिसर हैं जो अपने लेवल पे नेगोशिएट करते हैं और बिल्कुल भी प्रोटोकॉल को फॉलो नहीं करते, अपने सीनियर ऑफिसर्स का कहना जो है उसको भी बाईपास कर देते हैं। अपने लेवल पे नेगोशिएशंस कर रहे थे वो, और उन्होंने नेगोशिएशंस करी Shahrukh Khan कैंप से कि किसी तरह से उनको एक्सप्लॉइट किया जाए, एक्सटॉर्ट की जाए ये मनी।
और साथ ही साथ जब नवाब मलिक सामने आए और बयानबाजी होनी शुरू हुई, क्योंकि नवाब मलिक के जो दामाद थे उनका पहले एनकाउंटर हो चुका था, इस तरह की एपिसोड हो चुका था sameer wankhede के साथ, तो वो अपना एक्स ग्राइंड कर रहे थे और उसका डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ रहा था Shahrukh Khan और आर्यन के मामले में। तो sameer wankhede अब कॉर्नर फील कर रहे थे जब नवाब मलिक स्टेटमेंट लेके आ रहे थे और अलग-अलग लगातार अटैक कर रहे थे।
हम्म।
तो अगर हम उस दौर में जाएं तो क्लियरली दिख रहा है हमें कि संदीप वानखेड़े जो हैं ये, इनका एक बहुत ही डूबियस रोल रहा है और ऑफिसर्स और जितने भी इनके सुपीरियर्स हैं उनकी बात भी नहीं मानते, सिस्टम को भी हाशिए पे रखते हैं और अपने लेवल पे नेगोशिएशन करना पसंद करते हैं और बहुत ही हॉस्टाइल बिहेवियर है इनका एज अ ऑफिसर। और इससे पता चलता है कि कितना ज्यादा चेकर्ड करियर रहा है इनका। और इसीलिए मुझे लगता है कि जब जांच हो तो सिर्फ इस केस को ही नहीं, इनके पिछले केसेस जितने भी ये इन्वॉल्व रहे हैं, जिन जिन लोगों को इन्होंने फ्रेम किया है, उसकी भी थॉरो एग्जामिनेशन होनी चाहिए।
बिल्कुल, देखिए अब जांच हो रही है, जांच शुरू भी हो चुकी है और जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है वैसे वैसे ही नए खुलासे हो रहे हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।